mr beast की कहानी उत्तरी कैरोलिना के रेली नगर के शहरी इलाके से शुरू होती है। jimmy donaldson, जिनका जन्म 7 मई 1998 को हुआ था, एक प्यारी और सहायकारी परिवार में पला था। छोटे से उम्र में ही जिमी ने दूसरों के प्रति दया और सहानुभूति की प्राकृतिक भावना प्रदर्शित की थी। वह दोस्तों और अज्ञात लोगों की मदद करने के लिए कभी-कभी खुद को खो बैठते थे और उनकी निस्वार्थ नेचर सभी को पता थी। जिमी अपने किशोर वर्षों में औसत छात्र थे, जो तकनीक और इंटरनेट से प्यार करते थे। उन्होंने यूट्यूब पर विभिन्न कंटेंट क्रिएटर्स और चैनल की खोज की थी। वह नहीं जानते थे कि उनका ऑनलाइन मीडिया में रुचि जल्द ही उनकी असाधारण यात्रा के लिए रास्ता बनाएगी। जिमी जब विद्यार्थी जीवन में प्रवेश करने लगे तो कई चुनौतियों और संघर्षों का सामना करना पड़ा। उन्हें अपने जीवन का उद्देश्य खोजने की चुनौती थी, जिससे उन्हें दुनिया में एक मायने रखने के लिए एक प्रासंगिक बदलाव लाने का संदेशा मिलता। इस आंतरिक टकराव के कारण वे कई बार संदेह की घड़ी में आए, क्योंकि उन्हें लगता था कि वे सामान्य व्यक्ति हैं जिनके पास सीमित संसाधन हैं बड़े परिवर्तन करने के लिए। जब जिमी ने पहली बार यूट्यूब वीडियो बनाना शुरू किया तो उन्हें अपने साथियों और कुछ परिवार सदस्यों की तरफ से विरोध का सामना करना पड़ा। कई लोग उसकी तरफ से उसे ऑनलाइन सामग्री निर्माता के रूप में एक करियर बनाने की संभावना पर संदेह करते थे, जिससे उन्हें उसमें सफलता हासिल करने की संभावना नहीं थी। प्रारंभिक समर्थन की कमी ने उनके सफलता के मार्ग में चुनौतियों को और भी मजबूत किया। चुनौतियों के बावजूद जिमी ने दुनिया में सकारात्मक प्रभाव डालने के लिए अपने लक्ष्य में दृढ़ता से जुट गए। एक दिन जब वह यूट्यूब पर ब्राउज कर रहे थे तो उन्हें दया और सदैव खुश रहने वाले एक दानवीश वीडियो का पता चला, जिसमें धन्यवादी कार्यों को दिया जा रहा था। इस दयालुता के कार्य से प्रेरित होकर जिमी को एक चमत्कारिक सोच का आभास हुआ। वह समझ गए कि वे अपने प्लेटफॉर्म का उपयोग करके बदलाव ला सकते हैं। 2012 में दिसंबर में जिमी ने mr beast नाम से अपना यूट्यूब चैनल शुरू किया। वह अपने चैनल पर मनोरंजक चैलेंज वीडियो और व्लॉग बनाने लगे, लेकिन उनके पास एक बड़ा उद्देश्य था। 2017 में उन्होंने अपने प्लेटफॉर्म को दान के चैलेंज और फंडरेजिंग कार्यक्रम के लिए इस्तेमाल करने का फैसला किया। बदलाव के समय ने mr beast की सफलता की असाधारण यात्रा की शुरुआत की। उन्हें यह बात समझ में आई कि मनोरंजनक सामग्री बनाना उनके प्लेटफॉर्म को बढ़ाने और लोगों की मदद करने की क्षमता को बढ़ाने का कारण था। mr beast ने छोटे-छोटे चैलेंज से शुरू किया, जैसे कि भूखे लोगों को खाना देना, लेकिन जैसे ही उनके दर्शकों की संख्या बढ़ी, वे चैलेंज की मात्रा में भी बढ़ोतरी करने लगे। हर नए चैलेंज वीडियो के साथ mr beast ने दुनिया भर के लाखों लोगों के दिलों को जीत लिया। उनके दानवीश तरीके ने दर्शकों, प्रायोजकों और प्रमुख स्तरीय व्यक्तियों का ध्यान आकर्षित किया।
उनके चैनल के पॉपुलैरिटी बढ़ने के साथ साथ वे अन्य सामग्री निर्माताओं के साथ सहयोग करने और अधिक चैलेंज के लिए फंड इकट्ठा करने के लिए विभिन्न अवसरों को प्राप्त करने लगे। उनके प्लेटफॉर्म का उपयोग करके वे बड़े परिवर्तन करने में सक्षम हुए, जैसे कि बेघर लोगों के लिए मकान बनाना, संघर्षरत व्यक्तियों को वित्तीय सहायता प्रदान करना और शिक्षा संस्थानों का समर्थन करना। आज mr beast के यूट्यूब चैनल के लाखों सब्सक्राइबर्स हैं और उनका प्रभाव इंटरनेट से बहुत आगे बढ़ गया है। वे आशा के प्रतीक बन गए हैं, जो एक नए पीढ़ी के युवा दानवीश और बदलावकर्ताओं को प्रेरित कर रहे हैं। उनकी यात्रा एक साधारण लड़के से एक महान भविष्यवाणी की तरफ बढ़ गई है, जो व्यापक दया, सहानुभूति और योजनाबद्धता के साथ दुनिया में अद्भुत परिवर्तन कर सकता है।